उनको तो बहाना चाहिए मजा चाहिए मजा आता है।
रज़वी किताब घर, पेज नंबर 170 मुकाशफ़तुल क़ल्ब। शुक्र न कर सकने के एतराफ़ को शुक्र करार दिया है। जनाब महमूद अलबराक के अशआर है, जबकि अल्लाह ताला की नेमतों पर मेरा शुक्र करना भी अल्लाह की एक नेमत है जिस पर शुक्र वाजिब है। फिर मैं कैसे उसके करम के बगैर शुक्रिया अदा कर सकता हूँ? अगरचे मुझे बहुत लंबी ज़िंदगी भी दे दी जाए, जब इंसान को खुशी मिलती है तो मसरतें आम हो जाती है और जब कोई दुख पहुँचता है तो उसके बाद उसे बेहतरीन बदला मिलता है। हर खुशी और गमी में अल्लाह ताला की ऐसी नेमत पोशीदा है जो बहरवा बर में नहीं समा सकती। जब मारिफ़त खुदाबंदी हासिल हो जाए तो बंदगी का इकरार ज़रूरी है और जब ईमान दिल में जगह बना ले, अल्लाह ताला की ताअत वाजिब हो जाती है।
को फ़ोन दे।
ईमान की दो किस्में हैं, ज़ाहिर और बातिन। ज़बान से इकरार को ज़ाहिर और दिल से तस्दीक को बातिन कहते हैं। कुर्ब खुदाबंदी और इबादत व इताअत में मोमिनों के मुख्तलिफ़ दर्जात हैं, मगर ईमान में सब बराबर के शरीक हैं। जो मोमिन तक तक्कुल मुख्तलिफ़ दर्जात है, मगर ईमान में सब बराबर के शरीक है। जो मोमिन तवक्कुल, इखलास और अल्लाह की रज़ा जुई राज़ी करने में जितना हिस्सा रखता है, उसी कदर उसका मर्तबा बुलंद होता है।
दोनों हम लोग का होता है।
इखलास यह है कि बंदा अल्लाह ताला से अपने अमाल के अज्र का ख्वाहिशमंद ना हो, इसलिए कि जो शख्स सवाब की उम्मीद और अजाब के खौफ से इबादत करता है, उसका इखलास मुकम्मल नहीं होता, क्योंकि उसने तो अपनी भलाई के लिए इबादत की है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बुरे कुत्ते की तरह बनो जो डर के मारे काम करता है, ना ही बुरे मजदूर की तरह बनो जो उजरत के बगैर काम ही नहीं करता। फरमाने इलाही है। और बाज लोगों में से वह है जो किनारे पर अल्लाह की इबादत करता है, अगर उसे भलाई मिले तो वह मुतमईन हो जाता है और अगर उसे आजमाइश पड़े तो अपने मुंह वापस पलट जाए। दुनिया और आखिरत को घाटे में दिया। अगर अल्लाह ताला अमाल पर अज्र ना देता तब भी उसके एहसानात और इनामात इतने हैं कि हम पर उसकी इबादत और इताअत ज़रूरी थी, जबकि उसका हुक्म भी है हो और अज्र का वादा भी हो। तवक्कुल यह है कि इंसान अपनी ज़रूरत के वक्त अल्लाह ताला पर एतमाद करे, ज़रूरत के वक्त उसी की तरफ रजू करे और मुसीबतों को नुज़ूल में इत्मीनाने।